Hello friends, welcome back to Lovely's Rasoi. तो फ्रेंड, यहाँ पे हम बनाने वाले हैं ढाबा restaurant style panchmel dal tadka, mix dal भी बोलते हैं इसको। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। Recipe पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे चने की दाल ले ली है और यहाँ पे उड़द की छिलके वाली दाल ली है और मूंग की धुली हुई दाल मैंने ली है और लाल मसूर की दाल ली है। उसके बाद यहाँ पे अरहर की दाल ली है। तो क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम और ज़्यादा कर सकते हैं जितनी आप बनाना चाहें। तो मैंने एक चौथाई कप सभी दालें ली हैं और सभी मिक्सिंग बाउल में डाल देते हैं और डाल के इसको चार से पाँच पानी से अच्छे से रगड़ के हमको धो देना है ताकि जितना भी केमिकल होता सभी निकल जाए। तो देखिए मैंने धो कर के यहाँ पे तैयार कर लिए दाल को। और चलिए अब इसमें हम डाल देते हैं पानी। तो मैंने यहाँ पे गर्म पानी लिया है। तो गर्म पानी में जब फुला देते हैं तो जल्दी से दाल फूल जाती है। तो लगभग तीस से चालीस मिनट हम इसको छोड़ देंगे फुलाने के लिए। और यहाँ पे चालीस मिनट हो गए थे तो दाल हमारी काफ़ी अच्छे से यहाँ पे फूल गई है। तो देख सकते हैं आप दाल के बिल्कुल जितने भी दाने थे सभी जस्ट डबल हो गए हैं। इसके बाद हम इसमें कुकर में डाल देते हैं। आप चाहें तो जो भिगोया है पानी हटा सकते हैं, लेकिन मैंने इसको चार से पाँच पानी से भिगोया था इसलिए मैंने पानी को नहीं हटाया है। और सभी दाल को हमने कुकर में डाल दिया है। इसके बाद यहाँ पे डाल देते हैं हम पानी। तो जितनी मैंने दाल ली है ना उसका तीन गुना लगभग हम यहाँ पे पानी डालेंगे। उसके बाद डाल देते हैं एक चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर। तो वैसे तो अमूमन में चार गुना पानी डाला जाता है दाल में, लेकिन ये थोड़ी सी थिक बनती है इसलिए मैंने तीन गुना पानी डाला है। और थोड़ा सा इसमें तेल डाल देते हैं, दाल एक जैसी सभी पक करके तैयार हो। अब कुकर को बंद कर देते हैं और इसमें तीन से चार विसल हम आने देते हैं। और तब तक मैंने यहाँ पे ले लिया टमाटर और प्याज, हरी मिर्च, लहसुन, अदरक। तो इनको हम बारीक सा काट के तैयार कर लेंगे सभी को। तो देखिए यहाँ पे सभी कट करके तैयार हो गए हैं। और अब चलते हैं हम गैस की तरफ। तो यहाँ पे मैंने रखी है कढ़ाई और डाल देते हैं यहाँ पे सरसों का तेल। तो दो बड़े चम्मच मैंने सरसों का तेल लिया है, आधा चम्मच यहाँ पे जाएगा जीरा। उसके बाद मैंने दो सूखी लाल मिर्च ली, एक तेज पत्ता। तो इसको थोड़ा भुनने के बाद यहाँ पे ले लेते हैं एक चौथाई चम्मच राई और थोड़ी सी हींग डाल देते हैं। इसके बाद यहाँ पे मैंने ले लिया जो प्याज को काटा था वो प्याज ले लिया है और डाल के हमको अच्छे से इसको भून लेना है। तो कुछ सेकंड यहाँ पे हमको इसको भूनना है। इसके बाद मैंने जो अदरक काट के रखी थी वो डाल दी और लहसुन को मैंने थोड़ा सा कूच करके डाला है और दो हरी मिर्च जो काटी थी उसको भी डाल दिया। तो लहसुन आप चाहें तो काट के डाल दें, लेकिन मैंने यहाँ पे जो खलबट्टा होता है उसमें कूट के डाला है तो इसका फ्लेवर थोड़ा सा अच्छा आता है। तो प्याज और सभी जितने भी आइटम मैंने इंग्रेडिएंट डाले थे सभी अच्छे से भुन गए हैं। अब हमको क्या करना है, जो मैंने टमाटर लिया था काट के उसको भी हम यहाँ पे डाल देते हैं।
और टमाटर डालने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा मिक्स करते हैं और डाल देते हैं यहाँ पे नमक। तो आप लोग जानते हो नमक डालने से टमाटर बहुत अच्छे से गल जाता है। तो बस बढ़िया सा मिला करके और इसको अच्छे से हमको भून लेना है जब तक टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए। और यहाँ पे टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गया, तो आप देख सकते हैं बिल्कुल मिक्स हो गया है। तो हल्का फुल्का मैं मैश और कर देती हूँ इसको। और इसके बाद यहाँ पे मसाले डालते हैं, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच किचन किंग मसाला, एक चम्मच यहाँ पे रेड चिली पाउडर और एक चौथाई चम्मच गरम मसाला जाएगा। और इनको सभी मसालों को अच्छे से हमको भून लेना है। तो गैस की फ्लेम यहाँ पे बिल्कुल लो रखनी है, लो फ्लेम पर ही हमको अच्छे से मसालों को भून लेना है। जब तक इसमें ऑयल रिलीज नहीं हो जाता तब तक इसको हम भूनेंगे। तो देखिए बढ़िया सा इसमें ऑयल आ गया है और यहाँ पे हम अपनी दाल को भी चेक कर लेते हैं। तो देख सकते हैं दाल हमारी काफ़ी अच्छे से गल करके तैयार हुई है, तो बहुत अच्छे से मैश भी हो गई। देख सकते हैं इसी तरह की दाल हमको चाहिए थी। तो चलिए अब हम डाल देते हैं कढ़ाई में। जो मैंने मसाला तैयार किया उसी में सभी दाल को यहाँ पे डाल देते हैं और इसको बढ़िया सा हम मिक्स कर लेते हैं। तो तड़का पड़ते ही दाल में अच्छा सा कलर आ जाता है और यहाँ पे बढ़िया सा मैंने इसको मिक्स कर लिया है। तो देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से। और अगर आप पतली और खाना चाहते हैं तो इसमें गर्म करके पानी डाल सकते हैं। और अब उसके ऊपर से हम डाल देते हैं थोड़ा सा हरा धनिया और धनिया को डाल के भी अच्छे से यहाँ पे मिक्स कर देते हैं। लेकिन यहाँ पे दाल ये कंप्लीट नहीं हुई है अभी यहाँ पे। तो इसके लिए हमको क्या करना है, इसके लिए चलिए तैयार करते हैं एक तड़का हम। तो यहाँ पे मैंने पैन रख लिया, इसमें डाल देते हैं हम बटर। तो आज हम बटर का तड़का लगाएंगे इसमें। अगर आप घी का या ऑयल का लगाना चाहते हो लगा सकते हैं। तो बटर यहाँ पे मेल्ट हो गया है और थोड़ा सा यहाँ पे डालेंगे हम जीरा। तो बहुत ज़्यादा तक देर तक इसको नहीं भूनना है ना तो बटर जल जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं अच्छे से ये भुन गया है। तो चलिए चलते हैं हम दाल के पास। और यहाँ पे मैंने ले लिया है कश्मीरी रेड चिली पाउडर आधा चम्मच। तो इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं तड़के में। और मिक्स करने के बाद हम यहाँ पे दाल में इसको लगा देते हैं। तो आप देख सकते हैं इसका कलर और तड़का पड़ते ही दाल का स्वाद जो होता है ना जस्ट डबल हो जाता है। तो इसको चलिए अब हम मिक्स कर लेते हैं। अब आप इसका कलर देखिएगा। तो अब आप देख सकते हैं बहुत ही बेहतरीन इसका कलर आया है और ये हमारी दाल तड़का पंचमेल दाल बन करके तैयार हो गई है। तो इसको जो भी आप पसंद हो, जिस जितनी दालों से उतनी दालों से आप इसको बना सकते हैं। तो रेसिपी हमारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिएगा और इसको रोटी चावल जिससे भी आपको पसंद है उससे एंजॉय करिएगा। और हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye friend, thanks for watching.